हेलो गाइस, तो आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं कि आप जो है call recording को एडिट कैसे कर सकते हैं। मतलब जैसे कि आपकी call recording है जो वो वो टेन मिनट्स के आसपास हो चुकी है तो और उसको आपको सिर्फ फाइव मिनट्स की रखनी है। मतलब स्टार्टिंग के जो पाँच मिनट की जो call recording है वो रखनी है और जो लास्ट के जो पाँच मिनट की call recording है उसको हटाना है, आपको उसको परमानेंट डिलीट करना है। जो स्टार्टिंग की call recording है सिर्फ वो ही रखनी है पाँच मिनट की, तो आपको वो कैसे करनी पड़ेगी, तो हम आज इस video में उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप उसके अंदर एडिटिंग भी करना चाहते हो, जैसे कि अगर आपने वो कोई call recording करी है जो दस मिनट की है वो पाँच मिनट की रख के उसके अंदर आपको कुछ अपनी वॉइस ऐड करनी है या उसके अंदर कुछ बोलना है तो आप उसको भी कर सकते हो। तो उसके उससे रिलेटेड हम इस video में आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो video को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप नीचे दिए गए लाल बटन पे आप टैप कीजिए और साइड में बेल आइकन को भी आप दबाइए, जिससे हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। हमको जिससे मोटिवेशन मिलती है video बनाने के लिए। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी video को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए video कैसी बनी है और अगर आपको नेक्स्ट कोई टॉपिक पे video चाहिए तो आप वो भी बता सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जो प्ले स्टोर आपके डिवाइस में होगा प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको उस प्ले स्टोर में सिंपली जो है ऑडियो लैब टाइप करना है, ऑडियो लैब, और ये सेम आइकन वाला जो ऐप है आपको डाउनलोड कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद ऐप आपको सिंपली इसको है जो है वो है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हाँ आपको ऐसा कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे जो है ट्रिम ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा। मतलब इस आ, इसका मतलब ये है कि अगर आपकी video जो है वो टेन मिनट्स की है और अगर आप मतलब video नहीं जो आपकी call recording है वो टेन मिनट्स की है और उसको आप सिर्फ पाँच मिनट की रखना चाहते हो, मतलब स्टार्टिंग की पाँच मिनट की आप जो है call recording रखना चाहते हो तो आपको स्ट्रीम ऑडियो पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ से हम आप देख सकते हो हम यहाँ पे ट्रिम ऑडियो पे क्लिक कर देते हैं और आपके पास ये बहुत सारे ऑडियो आ जाएंगे। जो भी आपकी call recording है आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। तो आप यहाँ से call recording सेलेक्ट कर सकते हो या कोई भी ऑडियो सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये ये सॉन्ग सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो ये यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो इसके अंदर हमको क्या करना है, ये देखें आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पे जैसे देख सकते हो ये दो ऑप्शन, एक तो ये ये जो है और एक ये ये जो है स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट, मतलब शुरू वाला पॉइंट और लास्ट ख़त्म होने वाला पॉइंट है आपकी जो call recording का है। तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। आपकी जो पूरी call recording है वो वो यहाँ तक है दोस्तों, यहाँ तक।
यहाँ तक। ये देखो यहाँ से चार मिनट पंद्रह सेकंड आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर चार मिनट पंद्रह सेकंड की है पूरी। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो आप पोर्शन आपको रखना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ से स्टार्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से आप यहाँ से इसको स्टार्ट कर देता हूँ और मैं इसको जहाँ तक भी एंड करना चाहता हूँ तो मैं वो सिलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे कि ये यहाँ से मैंने स्टार्ट किया और ये एंड मैंने जो है वो यहाँ पे मैंने एंड कर दिया। तो हमारी जो है वो इतनी ऑडियो सेलेक्ट हो चुकी है, मतलब हमारा जो है ये पोर्शन जो है सिलेक्ट हो चुका है और जो हमारा ये साइड में जो पोर्शन बचा है वो हमारा अनसेलेक्टेड है, मतलब वो हमारे ऑडियो में नहीं आएगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ से आपको अब इसके नीचे आपको ये कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि यहाँ पे ये trim का ऑप्शन है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। trim के ऊपर क्लिक करने के बाद ये वीडियो प्रोसेस हो जाएगी। प्रेस प्रोसेस होने के बाद आपको क्या करना है, अब ये जो आपकी वो ऑडियो बन चुकी है तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो ये ऑडियो है वो डिवाइस में सेव हो जाएगी। जैसे सेव पे मैंने क्लिक करा तो आप इसके अंदर आप कुछ भी डाल सकते हो, जैसे कि मैं आपको डाल के दिखा दूंगा। यहाँ पे जैसे कि मैंने लिख दिया new recording R E C, new recording लिख दिया और इसको आप एज अ म्यूज़िक सेव कर सकते हो, डिफ़ॉल्ट आर एम नोटिफिकेशन कुछ भी आप सेव कर सकते हो। और यहाँ से क्रिएट का जो ये बटन है इसके ऊपर आप क्लिक करके जो है वो क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट जो है दोस्तों, आपको अगर आपको अपना जो कोई भी call recording है उसके ऊपर आपको अपनी वॉइस ऐड करनी है तो आप वो कैसे कर सकते हो। सिंपली आपको उसी ऐप को दोबारा से ओपन करना है। ऐप ओपन होने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो इसके अंदर आपको सिंपली बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो आपको कौन से ऑप्शन के अंदर आपको जाना है, तो इसके अंदर आपको सिंपली जाना है, ये जो मार्जिन ऑडियो आपको दिखाई दे रहा है इस ऑप्शन के अंदर जाना है। ये मार्जिन ऑडियो के अंदर मैं जा चुका हूँ। तो इसके अंदर आपको ये ऑडियो सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो मैं यहाँ पे सिंपली वो हमारा पुराने वाला ऑडियो था जो उसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो हमारे पास ये जो ऑडियो सेलेक्ट हो चुका है। तो और हमको जिसके साथ ये मतलब जो रिकॉर्डिंग आप हमको इसके अंदर ऐड करनी है वो हम कैसे ऐड करेंगे, वो हमको यहाँ पे जो यहाँ पे आपको कोने में दिखाई दे रहा होगा ये जो ऐड बटन, इस पे हमको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके अंदर हमको यहाँ पे बहुत सारे ऑडियो और दिखाई देगी। तो इसके अंदर हम कुछ भी एक ऑडियो सेलेक्ट कर लेते हैं जो हमको ऐड करके दिखा देंगे आपको। फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल हमने ये जो ये वाला ऑडियो है, ये वाला ऑडियो हमने सेलेक्ट कर लिया है।
तो हमने यहाँ पे डन पर क्लिक कर दिया है। तो हमारे दो ऑडियोस ऐड हो चुके हैं। तो हमारा जो अब हम, हमको क्या करना है, हमको इस ऑप्शन पर हमको क्लिक करना है और ये और ये हमको पूछ रहा है कि आपको क्या नाम आपका जो जो फाइनल जो वो ऑडियो होगा वो उसका क्या नाम रखना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे कुछ भी हम यहाँ पे नाम रख सकते हैं, रैंडमली हम कुछ भी यहाँ पे नाम रख सकते हैं और इसको हम सेव मार्जिन मार्जिन पर क्लिक कर कर हम इसको ऐसे का ऐसे सेव कर सकते हैं। ये आपको यहाँ पे मार्जिन बटन दिखाई दे रहा होगा, इस पे आप क्लिक करके आप इसको सेव कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो आपको पसंद आई तो आप लाइक कर सकते हैं और जिससे हमको मोटिवेशन मिलती है, हम आगे भी आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। तो जय हिंद, वंदे मातरम।